हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल nursery knowledge. जी हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे गुलाब के पौधों के बारे में। अगर आपकी किसी भी तरह के गुलाब की रिक्वायरमेंट है तो हम आप हमारे दिए गए दोनों नंबर पर कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारे पास गुलाब की, देसी गुलाब की काफ़ी सारी वैरायटियाँ अवेलेबल हैं जो कि सभी कलरों में उपलब्ध होती हैं। देसी गुलाब के अलावा हमारे पास इंग्लिश rose भी सभी कलरों में अवेलेबल है, जैसे कि red colour, yellow colour, white colour, pink colour, orange colour, magenta colour, काफ़ी सारे कलरों में हमारे पास रेड rose भी अवेलेबल है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, देसी रो, देसी rose की जो है कॉस्ट थोड़ी कम होती है, इंग्लिश rose की कॉस्ट बहुत ही ज़्यादा होती है। तो इसलिए लोग सबसे ज़्यादा इंग्लिश rose को ही लगाना पसंद करते हैं, क्योंकि वो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होता है। लेकिन लोग ये नहीं जानते कि सबसे ज़्यादा देसी rose ही लगाया जाता है। देसी rose में खुशबू बहुत ही ज़्यादा होती है और इसके फ्लावर्स भी बहुत अच्छे होते हैं और एक ही प्लांट्स पर काफ़ी ज़्यादा फ्लावर्स आते हैं। इसमें खुशबू ज़्यादा होने के कारण इसको ज़्यादा लगाया जाता है और ये इसकी कॉस्ट भी बहुत ही ज़्यादा कम होती है। और देसी rose जो है हमारे पास क्वांटिटी के हिसाब से उपलब्ध है। हमारे पास बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में देसी rose आपको मिल जाएगा और इंग्लिश rose भी आपको हमारे पास क्वांटिटी के हिसाब से मिल जाएगा। अगर आपकी किसी भी तरह की रिक्वायरमेंट है तो आप हमारे पास कांटेक्ट कर सकते हैं या डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। अगर आप nursery से संबंधित किसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल nursery knowledge पर जाकर विजिट कर सकते हैं। उस पर बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो पड़ी हुई हैं plant से रिलेटेड। तो दोस्तों, मैं मिलूँगा आपको एक और इसी तरह की वीडियो में।